नमस्कार दोस्तों, मैं दिग्विजय सिंह आप सबका बहुत स्वागत करता हूं Digvijay Economica में। कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी जीत की तैयारी? दोस्तों, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? आप लोग एक बार क्लियर करिए कि क्या आप लोग हमको सुन पा रहे हैं या फिर नहीं, फिर हम अपनी बातों को आगे बढ़ाएंगे। Sakshi Sharma good evening, Sheetal good evening, Payal, Pooja, Bimlesh, क्या आप लोग मुझको सुन पा रहे हैं? आप लोग एक बार क्लियर कर दीजिए कि I am audible और not. Are you listening? Beauty Kumari, Akhilen Shahi, क्या आप लोग मुझको सुन पा रहे हैं? Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Ajay Pratap, Bimlesh Yadav, yes sir, okay, very nice, very nice. इसका मतलब है कि आप लोग हमको सुन पा रहे हैं। दोस्तों, आज मैं यूट्यूब के ऊपर पहले बार लाइव हूं और इसलिए लाइव हूं कि कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसको मैं चाहता हूं कि आपसे लाइव ही डिस्कशन किया करूं। तो आज जो कॉन्सेप्ट है जिस पे हम और आप मिलजुल के एक इंटरेक्टिव चर्चा करने वाले हैं, वो टॉपिक है kinked demand curve की। और ये किंग डिमांड कर्व एक OLIGOPOLY से रिलेटेड है। आप जानते हो कि OLIGOPOLY से रिलेटेड एक मॉडल है किंग डिमांड कर्व, और ये जो सिद्धांत है वो PAUL M SWEEZY के द्वारा दिया गया था। हेलो हेलो बिमलेश, पीयूष, ऐसा, सृष्टि, सबको हेलो, सबको जो है गुड इवनिंग। तो, तो, तो आज जो हमारा लेक्चर है, जो हमारा परिचर्चा है, वो क्या-क्या बातों को हम आपसे शेयर करेंगे उस पे आइए एक बार नजर डालते हैं। Kink demand curve and price rigidity, जो किंग डिमांड कर्व है और कीमत जड़ता है, उसमें क्या-क्या चीजों को हम सीखने वाले हैं। सबसे पहले वो आपके सामने मैं रखता हूं कि क्या-क्या चीजों को हम इसमें सीखेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे evolution of kink demand curve, कि जो किंग डिमांड कर्व है उसका उद्भव कैसे हुआ है, नंबर वन। दूसरी चीज हम आपसे चर्चा करेंगे इसके इलास्टिसिटी के, इसके लोच की। फिर मैं चर्चा करूंगा कि कम इसके एक कॉम्पिटिटिव रिएक्शन की बात आती है, एक प्रतिस्पर्धी प्रक्रिया की बात आती है, तो कॉम्पिटिटिव रिएक्शन क्या होता है किंग डिमांड में। फिर मैं आपको बात करूंगा कि ये किंग डिमांड कर प्राइस रिजिडिटी दिखाता है, इसका मतलब क्या होता है।
फिर मैं ये बताऊंगा आपसे कि क्या किंक demand curve में प्राइस चेंज हो सकता है, क्या इसकी कुछ पॉसिबिलिटी है या फिर पॉसिबिलिटी नहीं है। और अंत में हम इसके क्रिटिसिज्म की बात करेंगे, आलोचनात्मक पक्ष की बात करेंगे। तो पूरा का पूरा ये जो है हमारा व्याख्यान है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके सामने मैंने एक फ्रेमवर्क रखा कि किन किन चीजों पे आपसे मैं चर्चा करने वाला हूं। तो देवी और सज्जनों, आइए हम सबसे पहले ये आपसे बात कर लें कि evolution of kink demand curve, क्योंकि ये एक डिबेटेड इशूज है कि ये किंक demand curve का उद्भव कैसे हुआ है, एक डिबेट का विषय। तो आइए सबसे पहले मैं इसी को शुरू करता हूं, किंक demand curve के डिबेट को, कि इसका उद्भव कैसे हुआ। देखिए, किंक demand curve का मतलब क्या है, आप पहले यह समझिए। किंक डिमांड का मतलब यह है कि एक ऐसा डिमांड कर्व जो कि किसी एक पॉइंट से मुड़ा हुआ है। यहां पे देखिए, एक हमने डिमांड कर्व खींचा है और यह डिमांड कर्व है डी, के और डी। इस डिमांड कर्व में हम यहां पे प्राइस को रख रहे हैं, प्राइस को रख रहे हैं और एक्स एक्स पे हम आउटपुट को रख रहे हैं, आउटपुट को रख रहे हैं। आप देख रहे हो कि ये जो किंक demand curve है वो के बिंदु पे, के बिंदु पे जो है मुड़ा हुआ है, किंग्ड है, टूटा हुआ है। तो प्रश्न ये है कि जब हम किंक demand curve को पढ़ते हैं तो हर बुक में आप यही पढ़ते हो कि kink demand curve Paul M Sweezy के द्वारा दिया गया, जो एक यूएस के इकोनॉमिस्ट हुआ करते हैं। तो ये क्या जो किंक demand curve है, इसका एवोल्यूशन या फिर इसका इन्वेंशन या फिर सबसे पहले इसकी एनालिसिस क्या PAUL M SWEEZY ने की थी? एवोल्यूशन, इसका उद्भव कहां से हुआ है, सबसे पहले हम ये चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं आपको बताऊं कि किंक demand curve एक इंस्ट्रूमेंट्स है जिसका यू जिसका यूज PAUL M SWEEZY ने किया है। एक्चुअली PAUL M SWEEZY ने इस वक्र का इन्वेंशन किया नहीं। एक्चुअली जो ये किंक demand curve आया है, ये आया हुआ है चेम्बरलिन के मॉडल से। आपने जब चेम्बरलिन का मोनोपोलिस्टिक मॉडल पढ़ा था तो वहां पे आपने दो तरह के वक्रों की बात पढ़ी थी। एक मैंने आपसे चर्चा की थी कि एक मार्केट शेयर कर्व होता है और एक प्लांट सेल्फ कर्व होता है। ये उसी से डिराइव्ड है, उसी से निगमित है। आइए जो है मैं बताता हूं कि मैं क्या कह रहा हूं। देखिए, जब आप मोनोपोलिस्टिक मॉडल को पढ़ते हो, जब आप मोनोपोलिस्टिक मॉडल को पढ़ते हो तो मोनोपोलिस्टिक मॉडल में जो चेम्बरलिन साहब हैं वो बताते हैं कि दो तरह के डिमांड कर्व होते हैं। एक डिमांड कर्व देखिए ये है, डीडी है, और एक दूसरा भी डिमांड कर्व की वो चर्चा करते हैं जो कि वो डीडी है, कैपिटल डीडी है। अब दोनों में जरा अंतर समझिए, वो क्या बताना चाह रहे हैं और कैसे इन्वेंशन हुआ है, एवोल्यूशन कैसे हुआ है।
आप जरा देखो, इसमें दो डिमांड कर्व एक दूसरे को ई पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ये जो डिमांड कर्व है कैपिटल डीडी, इसके लिए शब्द यूज हुआ है actual sale curve, actual sale curve, और ये कहां यूज हुआ है? चेंबरलिन के मोनोपोलिस्टिक मॉडल में। या फिर इसके लिए एक शब्द और भी यूज होता है, मार्केट शेयर कर्व। अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा कुछ सियान इसको तो बहुत अच्छा लिखा हुआ है, एक्चुअल सेल कर्व या मार्केट शेयर कर्व। जो ये दूसरा कर्व है जो मैंने व्हाइट लाइन से ड्रॉ किया है, जो स्मॉल डीडी है, एक्चुअली इसके लिए हम बोलते हैं प्लान्ड सेल कर्व। इसके लिए शब्द यूज करते हैं हम प्लान्ड सेल कर्व। देखिए, जब ये मॉडल दिया था चेंबरलिन ने, तो उन्होंने कहा था कि जो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में जो सेलर है, बेसिकली आप जानते हो कि मोनोपोलिस्टिक में उन्होंने ग्रुप का कॉन्सेप्ट दिया था, ऐसे फर्मों का समूह जो डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट को बनाती हैं, जो कि एक दूसरे से क्लोज सब्स्टिट्यूट होते हैं। तो उन्होंने कहा था कि जो ओलिगोपोलिस्ट है, जो एकाधिकारी हैं, वो सोचते हैं कि अगर मैं कीमतों में कमी करूंगा तो एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं इतनी चीजों को सेल कर पाऊंगा, मान लो कि वो एक्स टू। लेकिन ये उनका जो कर्व है वो ये प्लान्ड सेल कर्व, इसका वो, इससे वो एक्सपेक्टेशन करते हैं कि मैं इतना सेल कर पाऊंगा, लेकिन एक्चुअल में वो इतना सेल नहीं कर पाते। एक्चुअल वो सेल कर पाते हैं इस कैपिटल डीडी की वजह से, जिसको उन्होंने एक्चुअल सेल कर्व और मार्केट शेयर कर्व कहा था। बेटा ये जो दोनों कर्व एक दूसरे को जब काटते हैं तो यहीं से basically kink demand curve generate होता है। मतलब आप देखो यहां का ऊपर वाला हिस्सा डी, फिर जो है ये जो नीचे वाला हिस्सा डी, अगर मैं इसको ले लूं डी के डी, तो आप बिल्कुल समझ पा रहे हो कि यहीं से ये जो PAUL M SWEEZY का किंक demand curve है वो निगमित किया गया है, उधार लिया गया है। It mean to say the kink demand curve actually not propounded by Paul M Sweezy, but ये प्रोपाउंड किया गया है चेंबरलिन महोदय के द्वारा। मोनोपोलिस्टिक मॉडल में उन्होंने इसको डिराइव किया था एक्चुअल सेल कर्व और प्लांट सेल कर्व के इंटरेक्शन के द्वारा। तो एक जो प्रश्न आपसे हमेशा कंपटीशन में पूछा जाता है कि किंक demand curve का कॉन्सेप्ट एक्चुअली ईजाद किसने किया था, प्रोपाउंड किसने किया था, आप लोग हमेशा PAUL M SWEEZY करके आते हो, वो आंसर गलत है दोस्तों। इसका सही आंसर है चेंबरलिन। चेंबरलिन ने जो किंक demand curve है उसको जो है ईजाद किया था, उसको जो है सबसे पहले प्रोपाउंड किया था, और उसी टूल्स का जो यूज है, उसी टूल्स का यूज है PAUL M SWEEZY ने oligopoly मॉडल में प्राइस रिजिडिटी को शो करने के लिए किया था। तो अब यहां तक जो पहला मेरा टॉपिक था वो हमारा क्लियर हो गया कि किंक demand curve में एवोल्यूशन ऑफ किंक डिमांड, मतलब जो किंक डिमांड है उसका उद्भव कहां से हुआ, और आप यहां तक सीख गए कि जो इसका उद्भव है वो एक्चुअली चेंबरलिन के मोनोपोलिस्टिक मॉडल से होता है, जहां पे उन्होंने दो कर्वों की बात की है, मार्केट शेयर कर्व जिसको एक्चुअल सेल कर्व भी कहते हैं, और प्लांट सेल कर्व के इंटरेक्शन के द्वारा। तो पहला कंफ्यूजन दूर सारे लोगों को कि एक्चुअली ये जो है चेंबरलिन का का इंस्ट्रूमेंट्स है जिसे यूज कर रहे हैं PAUL M SWEEZY। अब दूसरा जो है चर्चा का विषय है इलास्टिसिटी का, इसके लोच का, इसके ऊपर भी बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम दूसरे प्रश्न का चर्चा करते हैं। देखिए जो ये KINKED DEMAND CURVE है डी के डी, जो आपके सामने डायग्राम में दिखाई दे रहा है, ये के पॉइंट पे देखिए किंग्ड है, मतलब टूटा हुआ है, झुका हुआ है, जो अभी भी आप कह लो। यहां पे मैं प्राइस लिया हूं और यहां पे आउटपुट लिया हूं। अब यहां पे बात मैं करूंगा इलास्टिसिटी की, जो प्रश्न बहुत आपके कंपटीशन में पूछा जाता है, नेट के एग्जाम में पूछा जाता है, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। अब देखो जिस पॉइंट पे ये किंग्ड है, एक्चुअली अभी आप आगे देखोगे कि प्राइस यही डिटरमाइन होगा किंग्ड के पॉइंट पर ही। अब जहां से वो किंग्ड है, अगर इसके ऊपर के आप वक्र को देखोगे, जो डिमांड कर्व है बेसिकली, ये जो डिमांड कर्व है वो हायर इलास्टिक है। ये क्या है? हायर इलास्टिक, मतलब अधिक लोचदार है। अगर आप इसे हिंदी में बोलोगे तो आप इसे बोलोगे कि ये क्या है? अधिक लोचदार है। ऊपर वाला क्या है? अधिक लोचदार है, अधिक लोचदार है। और के पॉइंट के जो नीचे वाला डिमांड कर्व है वो क्या है? इनइलास्टिक है, वो है इनइलास्टिक, वो जो है आप देखोगे बेलोचदार है, बेलोचदार। तो एक सवाल जो आपसे पूछा जाता है KINKED DEMAND CURVE में, जो ऊपर का हिस्सा है प्राइस के या फिर किंग्ड के ऊपर वाला हिस्सा, वो हायर इलास्टिक है। ऐसा क्यों है, अभी उस पर मैं आ रहा हूं, बट इतना समझ लो जो आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है कि के पॉइंट के जो ऊपर का हिस्सा है इस डिमांड कर्व का, वो है ज्यादा इलास्टिक, ज्यादा लोचदार। और जो के पॉइंट है इसके जो नीचे का हिस्सा है देवी और सज्जनों, ये है इनइलास्टिक, बेलोचदार। तो पहला प्रश्न जो KINKED DEMAND CURVE है उसमें इलास्टिसिटी में अंतर होगा। ऊपर का हिस्सा जो किंग्ड के ऊपर का हिस्सा है वो मोर इलास्टिक होगा, ज्यादा लोचदार होगा, जबकि नीचे का हिस्सा इनइलास्टिक होगा। इसके बाद एक प्रश्न बहुत शानदार पूछा गया कि के पॉइंट पे जो इलास्टिसिटी है वो एक होगा, दो होगा, क्या होगा। अब आप देखो, चूंकि KINKED DEMAND CURVE डिराइव कैसे हुआ आप समझ गए हो, KINKED DEMAND CURVE डिराइव कैसे हुआ आप समझ गए हो। इसमें आपने देखा कि जो बेसिकली दो कर्व थे, ऐसे और ऐसे, कैसे थे? दो कर्व थे जो एक दूसरे को इंटरेक्ट कर रहे थे और इसी इंटरेक्शन से किंग्ड बना है। तो यहां पे जो इलास्टिसिटी आप निकालोगे बेटा, मान लो कि एक कर्व है ए बी, ये है, और दूसरा कर्व है सी डी, ये है। तो अगर ये बिंदु के है, तो अगर आप ए बी के के पे, के बिंदु पे इलास्टिसिटी निकालो, प्राइस इलास्टिसिटी, तो क्या होगा? Lower segment, lower segment divided by upper segment, upper segment. आप जानते हो ना, किसी पॉइंट पे इलास्टिसिटी निकालने का फार्मूला क्या होता है? मांग वक्र का नीचे का हिस्सा बटा मांग वक्र का ऊपर का हिस्सा। तो क्या होगा? लोअर सेगमेंट बटा अपर सेगमेंट। तो इसका जो इलास्टिसिटी आप निकालोगे एबी पे, तो एबी पे जो इलास्टिसिटी आप निकालेंगे दोस्तों, वो जो एबी पे इलास्टिसिटी होगी एबी के के बिंदु पे, तो यहां पे जो प्राइस इलास्टिसिटी आप निकालोगे तो ये हो जाएगी आपके एबी के केबी के बी बटा ए के, ये हो गया आपका। लेकिन जब आप सीडी पे निकालोगे, सीडी पे और सीडी के के बिंदु पे प्राइस इलास्टिसिटी निकालोगे तो इसका लोअर सेगमेंट क्या होगा, के डी और डिवाइडेड बाई सी के। अब आप देखो क्या ये दोनों की इलास्टिसिटी एक है? उत्तर है नहीं, दोनों की इलास्टिसिटी अलग अलग है। इसका मतलब यह है दोस्त, जो ये प्रश्न पूछा जाता है कि के बिंदु पे कितनी इलास्टिसिटी होगी, उत्तर है दो अलग अलग, दो अलग अलग लोच होंगे, मतलब दो लोच होंगे, एक संबंधित होगा कर्व एबी से और दूसरा संबंधित होगा सीडी से। तो देवी और सज्जनों, ये जो मांग वक्र है ना अल्पाधिकारी का, आप जानते हो जो oligopoly है उसका जो मांग वक्र है ना अनिर्धारित होता है, अनिर्धारित होता है, इनडिटर्मिनेटनेस, मैं आपको बताया हूं, अनिर्धारित टाइप को। यहां देखिए आप आसानी से इसके डिमांड कर्व को बता नहीं पाएंगे, इतना ज्यादा वो इंटरडिपेंडेंट होते हैं, इतना ज्यादा वो परस्पर निर्भर होते हैं। तो यहां पे आप देखो दो इलास्टिसिटी होगा के बिंदु पे, दूसरा चीज के बिंदु के ऊपर हायर इलास्टिक, के बिंदु के नीचे ये लोअर इलास्टिक, और इसी के बिंदु पे ध्यान से सुनिएगा, अपने नोटबुक में नोट करके लिख लीजिएगा, के बिंदु पे दो लोच होंगे, एक लोच किससे संबंधित होगा, एक वक्र जो ए बी है उससे, और दूसरा है सी डी से। तो इसी के बिंदु पे अधिकांश बच्चे एग्जाम में गलत करके आते हैं, उनको लगता है अगर ये पॉइंट है तो वहां पे एक ही इलास्टिसिटी होगा, गलत है, दो इलास्टिसिटी होगा, ए बी से संबंधित पॉइंट पे दूसरा और सी डी से संबंधित पॉइंट पे दूसरा, इसलिए इसी किंग्ड पे दो इलास्टिसिटी होंगे जो अलग-अलग होंगे। तो सही उत्तर है दो लोच होंगी, एक ए बी से दूसरा सी डी से। तो अब हमारे पास दो चीजों का आंसर आ गया, पहला किंग डिमांड कर्व का इवोल्यूशन, उद्भव कैसे हुआ, दूसरा इसके इलास्टिसिटी में अंतर कैसे है। अब जो है तीसरा कॉम्पिटिटिव रिएक्शन की बात मैं आपसे करूंगा, तो थोड़ा सा हम लोग ध्यान से सीखते हैं कॉम्पिटिटिव रिएक्शन। कॉम्पिटिटिव रिएक्शन में देवी और सज्जनों, बेसिकली मैं आपको यह बताऊंगा कि एक्चुअल में अगर ये किंग डिमांड कर्व है, किंग डिमांड कर्व है, क्या है, डी के डी, तो यहां पे अगर मैं ये प्राइस ले रहा हूं और यहां पे मैं आउटपुट ले रहा हूं, आउटपुट ले रहा हूं, तो एक्चुअली ये किंग्ड है क्यों, इसके ऊपर मैं आपसे चर्चा करूंगा। Sapna Gehlot sir, I am commerce student are want to NET in economics, कर सकते हो, कर लो ना, अच्छा तो है बेटा। तो चलो, good evening, good evening smart, good evening. ये स्मार्ट आपने नाम लिखा हुआ है, smart one, smart, very good. Aslam Ansari good evening भाई, गुड इवनिंग। तो दोस्तों अब मैं एक कॉम्पिटिटिव रिएक्शन की बात करने वाला हूं, या फिर मैं आपसे ये बात करने वाला हूं कि एक्चुअली जो ये किंग डिमांड कर्व है डी के डी, ये किंग्ड होता क्यों है, मुड़ा हुआ होता क्यों है, एक्चुअली ये झुका हुआ मुड़ा हुआ होता क्यों है, इसके पीछे रीजन क्या होता है। इसके पीछे जो रीजन है ना दोस्तों, वो है एक कॉम्पिटिटिव रिएक्शन।
कॉम्पिटिटिव रिएक्शन क्या है, उसके पहले थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव रिएक्शन के पहले थोड़ा सा मैं आपको यहां पे इसकी एनालिसिस कर लूं थोड़ा सा कि जो किंक demand curve है, बेसिकली आपने देखा कि इसका जो उद्भव है वो चैम्बरलिन के मॉडल से आता है, लेकिन इसका जो प्रयोग किया था वो Paul M स्वीजी ने यह दिखाने के लिए किया था कि अल्पाधिकारी बाजारों में कीमत जो है रिजिड होता है, प्राइस रिजिडिटी पाई जाती है। कीमत रिजिडिटी का मतलब समझिए, OLIGOPOLY का मतलब है कि जो सेलर है वो संख्या में कम होते हैं, फ्यू कंपटीशन अमंग्स फ्यू, कुछ में प्रतियोगिता। जैसे आजकल आप देखोगे जो आपका वर्तमान समय है, जो बिहेवियर लाइफ है ना, वो परफेक्ट कंपटीशन का है ना वो दोस्तों मोनोपोली का है। एक्चुअली ये टाइम है OLIGOPOLY का। जिस life day to day life को आप फेस कर रहे हो, जो व्यवहारिक जीवन में पाया जाता है, वो है OLIGOPOLY. OLIGOPOLY में जो कोई भी सेलर है, प्रोड्यूसर है, वो संख्या में कुछ है, इसलिए बोलते हैं इसको कंपटीशन अमंग फ्यू। अगर आप किसी भी एरिया में देख लो, अगर आप स्मार्टफोन की बात करिएगा तो आठ से दस आपको प्रोड्यूसर मिलेंगे। अगर आप एसी की बात करिएगा आठ दस प्रोड्यूसर मिलेंगे आपके पास। अगर आप टेलीविजन की बात करिएगा आठ दस आपको मिलेंगे। अगर रेफ्रिजरेटर की बात करिएगा तो आठ दस आपको सेलर मिलेंगे। तो जब हम परफेक्ट कंपटीशन में कहते हैं large number of buyers and seller, दूसरा हम कंपिटेटिव जब हम बात करते हैं चैम्बरलिन मॉडल की, वो भी कहते हैं कि large number of buyers and seller, लेकिन एक्चुअल में जो संख्या होती है ना कंपटीशन अमंग फ्यू, इसमें इन्होंने चैम्बरलिन, इसमें स्वीजी ने कहा कि जो OLIGOPOLY में आप देखोगे तो कई बार प्राइस रिजिडिटी देखने को मिलती है, कीमत स्थिरता, कीमत बढ़ता नहीं है। लाइक एग्जांपल आप कलर टेलीविजन को ले लो, स्मार्टफोन को ले लो, आप देखोगे बहुत ज्यादा कीमतें नहीं बढ़ती हैं, उनकी कीमतें कई बार जड़ता वाली होती हैं। जैसे मैं खुद का एग्जांपल बता रहा हूं कि जब मैंने ब्लैक एंड व्हाइट टीवी खरीदी थी तो मुझे लग रहा है कि सबसे ज्यादा महंगी ब्लैक एंड व्हाइट टीवी खरीदी थी। जब नाइन्टी फोर फाइव में टीवी हमारे घर आई थी तो उस समय वो चार हजार रुपए की आई थी, और चार हजार रुपए की नाइन्टी फोर की प्राइस आज के अगर आप ले लो तो बेटा कहीं से वो एक लाख से कम नहीं होगा, ज्यादा ही होगा, क्योंकि स्थिति आप देख रहे हो इन्फ्लेशन की क्या है। तो प्राइस तुम देखोगे ना कुछ प्रोडक्ट के बढ़े नहीं है, वो कास्ट बढ़ने के बावजूद भी कीमतें नहीं बढ़ती हैं। तो इन्होंने यही बताया था कि OLIGOPOLY मॉडल में प्राइस चेंज होने के बावजूद भी कीमतें नहीं बढ़े, सॉरी कास्ट चेंज होने के बावजूद भी कीमतें नहीं बढ़ी। What is the reason behind it, क्यों ऐसा होता है कि प्राइस रिजिड होती है? तो बेटा यहां पे मैं ये बता रहा हूं कि Paul M स्वीजी ने जर्नल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी में एक आर्टिकल लिखा था, ध्यान से समझिएगा। Paul M स्वीजी ने नाइनटीन थर्टी नाइन में, उन्नीस सौ उनतालीस में एक जर्नल था, जर्नल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी, उन्होंने एक इन्होंने आर्टिकल लिखा था demand under conditions of oligopoly. इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था demand under condition of oligopoly, और उन्होंने इस OLIGOPOLY में इस OLIGOPOLY में कि कीमत रिजिड क्यों होता है, कीमतें घटती बढ़ती क्यों नहीं है, इसलिए उन्होंने मॉडल दिया था प्राइस रिजिडिटी का और KINKED DEMAND CURVE का। तो आप लोग समझ गए कि एक्चुअली जो PAUL M. SWEEZY है उन्होंने इस टूल्स का प्रयोग किया था KINKED DEMAND CURVE, और ये अपने आर्टिकल में दिखाया था कि जो OLIGOPOLY कंडीशंस में कीमतें स्थिर क्यों रहती हैं, इसमें जड़ता क्यों होती है, इसी चीज के ऊपर पूरा का पूरा इनका काम था। तो अब आइए हम आपको यहां पे सेकेंड वाली चीज में यही दिखा रहे हैं कि कीमतें स्थिर जो होती हैं वो बेसिकली इन्होंने KINKED DEMAND CURVE के माध्यम से बताया। तो किंग ये होता क्यों है, किंग का कारण क्या है, क्यों ये झुका हुआ होता है डिमांड कर्व, इस पे हम आपसे चर्चा करेंगे। तो मैं ये आपसे उम्मीद करूंगा कि अपने कंसंट्रेशन पावर को थोड़ा सा ज्यादा रखिएगा। होता यह है कि जो हमारा माइंड है वो हमको कंट्रोल करने लगता है। आपके जीवन में ये चीज ध्यान रखिएगा, माइंड जो है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है। आप गीता को पढ़िए, क्योंकि दुनिया का सबसे बेहतर कहीं मैनेजमेंट है तो गीता में है। जो आपका मन है वो आपको नियंत्रित करता है और आप प्रयास करते हैं मन को नियंत्रित करने का। कई बार कई बार मन आपसे जीत जाएगा, वो आपको नियंत्रित कर लेगा। लेकिन असली सूरमा वही है, असली योद्धा वही है जो अपने मन को नियंत्रित कर ले। तो मन को नियंत्रित करिए। आइए कुछ देर के लिए करते हैं कंसंट्रेट और सीखते हैं कि KINKED DEMAND CURVE पे किंग होता क्यों है, KINKED DEMAND CURVE पे ये किंग होता क्यों है, क्यों ये डिमांड कर्व जुड़ा हुआ है, क्यों ये किंक है। इसके पीछे एक कॉम्पिटिटिव रिएक्शन है। अब वो क्या है कॉम्पिटिटिव रिएक्शन? कॉम्पिटिटिव रिएक्शन ये है कि अगर मान लो इस किंग पे प्राइस है, अगर ये किंग पे प्राइस है पी और ये आउटपुट क्यू है, तो जो OLIGOPOLY है वो सोचता है कि अगर मैं कीमतों को कैसे ऊपर बढ़ा दूं, यहां पे लेके आऊं, यहां पे कर दूं, यहां पे करूं, अगर मैं कीमतों को ऊपर बढ़ा दूं तो कोई भी जो मेरा प्रतिस्पर्धी है उसको फॉलो नहीं करेगा, कोई फॉलो नहीं करेगा और मैं मार्केट से बाहर हो जाऊंगा। लेकिन अगर मैं कीमतों को नीचे गिरा देता हूं तो सारे प्रतिस्पर्धी इसको फॉलो करने लगेंगे। ध्यान से समझिएगा, ये जो डुअल कैरेक्टर है जो कंपटीटर्स का, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वो किंग्ड से नीचे प्राइसेज कर दे, कम कीमतें लेना शुरू करें, तो सभी उसको फॉलो करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ये मार्केट छोड़ के जो है क्या होगा, मुझे छोड़ना पड़ जाएगा। लाइक एग्जांपल मैं बताता हूं आपको, जब आप कम्युनिकेशन में देखिएगा जियो आया और जियो ने अपने प्राइसेज को कम किया। पहले आप देखते थे कि एक जीबी डेटा तीन सौ चौवन रुपया में मिलता था और हम लोग महीने भर उसको एंजॉय करते थे और पूरे महीने चला लेते थे। लेकिन एक समय ऐसा आया है कि हम जो है कम्युनिकेशन के चंगुल में हैं, प्रत्येक दिन दो जीबी डेटा खर्च कर डालते हैं। तो ये समझिए इस बात को। तो जब जियो ने एक रिवोल्यूशन लाया, क्रांति लाई और उसने कीमतों को एकदम से घटा दिया, इंटरनेट प्राइसेज के, डेटा के प्राइसेज को कम किया, तो सारे कंपटीटर्स ने किया कि नहीं? आप बताओ किया कि नहीं? सबने किया, क्योंकि उसको फॉलो करना था, नहीं तो ये सबको मार्केट से बाहर कर देता। और किया भी शुरू में।
लेकिन अगर ये कीमतों को बढ़ा दे अचानक तो उसको कंपटीटर्स उसको फॉलो नहीं करेंगे, कहेंगे बेटा तू बढ़ाओ, हम नहीं बढ़ाएंगे, तुमको मार्केट से बाहर जाना पड़ेगा। तो बेटा यहां पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ना, ये ही कॉम्पिटिटिव का जो दोहरा चरित्र है कि जब कोई OLIGOPOLY कीमतों को घटाएगा सारे उसको फॉलो कर लेंगे, लेकिन वो बढ़ाएगा तो कोई फॉलो नहीं करेगा, उसको मार्केट छोड़ना पड़ेगा। आप देखोगे कि प्राइस बढ़ाने का काम किया था कुछ ऑटोमोबाइल्स ने, लाइक फोर्ड ने, मार्केट से बाहर चला गया, उतनी प्राइसेज दूसरे नहीं बढ़ाए। तो एक्चुअली यहां पे समझना पड़ेगा आपको कि कीमतें जो है क्यों के पॉइंट पे किंग्ड है, क्योंकि ये जो है प्रॉब्लम है कि कीमतें आप घटाओगे सारे घटा लेंगे, बढ़ाओगे तो बढ़ाएंगे नहीं। तो इसी चीज से संबंधित इसीलिए यहां के पॉइंट पे किंग्ड होता है। अगर ये डिमांड कर्व एआर कर्व ऐसा है तो अब एक प्रश्न है कि इससे संबंधित एमआर कर्व कैसा होगा। तो यहां थोड़ा सा और आपको ध्यान लगाने की जरूरत है कि अगर ये एआर कर्व ऐसा है तो फिर एमआर कर्व इससे संबंधित कैसा होगा, क्योंकि पहले बार आप देख रहे हो कि जो डिमांड कर्व या एआर कर्व है वो जो है किंग्ड है। अब हम अगर किसी भी मार्केट में इक्विलिब्रियम को देखते हो तो आप देखते हो इक्विलिब्रियम तभी डिसाइड होगा जब एमआर एमसी बराबर हो जाए। तो हमारे सामने एक चैलेंज है कि अगर ये एआर कर्व है या डिमांड कर्व है तो अब हम एमआर कर्व को कैसे डेवलप करें। जब तक हम एमआर कर्व को डेवलप नहीं करेंगे तो एमआर और एमसी के इंटरेक्शन के द्वारा हम ये डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे कि कीमतें कितनी होगी और इक्विलिब्रियम कैसे डिटरमाइन होगा। तो अब हमको ये सीखना है कि इस एवरेज रेवेन्यू कर्व या डिमांड कर्व के सापेक्ष किस तरीके से हम एमआर कर्व को ड्रॉ करें। और असली चीज इस मॉडल की यही है, एमआर कर्व होता कैसे। अगर हम एमआर कर्व को अगर डिराइव कर लें तो फिर ये मॉडल हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। तो आइए देवी और सज्जनों, अब हम आपको सिखाते हैं कि किस तरीके से आप यहां पे एमआर कर्व को डिराइव करोगे। तो यहां पे देखिए आप लोग, हमारा KINKED DEMAND CURVE दिया हुआ है डी के डी, और यही जो है एवरेज रेवेन्यू कर्व है। अब हमको एमआर कर्व खींचना है, तो पहले एक लाइन हम ऐसे खींच लेते हैं, सिर्फ इसलिए कि डायग्राम अच्छा बन जाए, बाकी जो है टेक्निकली क्या होगा अभी आपको दिखाता हूं। अब हमको क्या करना है, ध्यान से समझना है आपको यहां से चीजों को। देखिए सबसे पहले एक कर्व जो ये है, देखिए ये कर्व, इससे संबंधित आप एमआर कर्व को खींचेंगे। फिर जो ये कर्व ऊपर की तरफ गया है, अभी आपने देखा चैम्बरलिन से, उससे संबंधित एमआर कर्व खींचेंगे। तो एक एमआर कर्व इससे संबंधित मेरा ऐसे आ जाएगा जो इस पॉइंट पे होगा, और इससे संबंधित एमआर कर्व जो है ऐसे आ जाएगा। इसका मतलब जो एमआर कर्व होगा इसी किंक्ड पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस होगा, डिसकंटिन्यूअस, असतत होगा, डिसकंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस नहीं होगा, यहां भी असतत, और इसमें एक गैप आ जाएगा। यहां पे अगर मैं अब कीमत भी रखूं और कास्ट भी ले लूं, दोनों चीजों को ले ले रहा हूं, और यहां ओ और यहां पे आउटपुट। अब ये चीज आपके लिए समझने वाली है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो यही है दोस्त कि जो एआर कर्व है या डिमांड कर्व है, इससे संबंधित एमआर कर्व कैसे होगा। इससे संबंधित जो, नमस्ते नमस्ते सबको नमस्ते, इससे संबंधित अब दो एमआर कर्व होंगे। एक डीके वाले का एमआर कर्व आप अगर ले लो तो मान लो कि ये डीआर है, और ये जो के पी वाले से ले लो तो ये मान लो यहां पे क्या है आर, और इसको एन ले लो, या फिर इसको ए बी हम कर लेते हैं, इसके लिए ए और इसके लिए बी ले लेते हैं, इसके लिए ए ले लिए और इसके लिए बी ले लिए। तो देखो एक क्या हो गया, डी ए हो गया, और एक हो गया बी एम आर हो गया। तो इससे संबंधित जो एम आर कर्व होगा दोस्त वो क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। मतलब यहां पे देखिए इतनी दूरी जो है खंडित है, डिसकंटिन्यूअस है, गैप है। इसका मतलब जब आपसे पूछा जाए कि किंक डिमांड कर्व से संबंधित एमआर कर्व कैसा होगा तो कभी भी कंटिन्यूअस नहीं होगा, एक किंक्ड पॉइंट पर ही इसमें गैप हो जाएगा, ये डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, ये जो गैप है ए बी, ए बी क्या है, वो गैप है, ए बी क्या है, गैप है, डिसकंटिन्यूटी है। ये जो लंबाई है इस गैप की वो डिपेंड करेगी के पॉइंट पे इलास्टिसिटी का डिफरेंस कितना है। बहुत ध्यान से सुनिएगा यहां पे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपके जीवन में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है ना बेटा, वो होता है कंसंट्रेशन और अपने आप में बिलीफ। आप अपने आप में कितना ज्यादा विश्वास करते हो, this is the matter of concern. हमारे इंडिया में मैं देखता हूं जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ध्यान से सुनिएगा, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम लोग अपने आप पे बहुत कम विश्वास करते हैं, बहुत कम विश्वास करते हैं। आप में जो योग्यता है, दक्षता है, वो कूट कूट के भरी है, लेकिन आप अपने आप पे कम और कम विश्वास करते हैं। हम लोग हनुमान जी के वंशज हैं। हनुमान जी को जब लंका जाना था तो उनको लगा कि मैं पार नहीं कर पाऊंगा। जामवंत कहते हैं कि आप नहीं पार कर पाओगे, आपसे बड़ा महारथी योद्धा, आपसे बड़ा बुद्धिमान, आपसे बड़ा बलशाली पूरे दुनिया में कोई नहीं है। उनके अंदर प्रतिभा इतनी थी, बुद्धि इतनी थी, बल इतना था कि वो कुछ भी कर सकते थे, लेकिन उनको याद दिलाना पड़ा बल। हमारे और आपके अंदर भी उतनी ही प्रतिभा है, उतना ही बल है, लेकिन हमारे भी बल को हमको याद दिलाना पड़ता है कि आप बहुत ज्यादा मेधावी हैं। अगर आप ज्योग्राफी को अच्छे से पढ़ो और आप प्लेटो और अरस्तु को पढ़ोगे तो प्लेटो और अरस्तु इस बात को कहते हैं ज्योग्राफिकल थॉट में, यूपीएससी में, आईएएस में मेरा ज्योग्राफी एक सब्जेक्ट हुआ करता था, मैंने अच्छे से पढ़ाई की। वो कहते हैं कि जो इस लैटिट्यूड के लोग हैं, जहां हम और आप रहते हैं, यहां के लोग बुद्धिमान बहुत होते हैं, लेकिन बुद्धिमान होने के साथ साथ ये बहुत ज्यादा आलसी होते हैं, बहुत ज्यादा आलसी होते हैं। अगर बुद्धि तो है, बट अगर आप आलसी हो, आप करते ही नहीं हो कुछ, तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। आप ऊपर चले जाओ लैटिट्यूड में, आप कोल्ड की तरफ जितना ऊपर चले जाओगे लैटिट्यूड में, आप देखोगे दोस्त कि वो लोग आपसे बहुत कम बुद्धि वाले हैं, लेकिन वो आलसी नहीं, वो काम बहुत करते हैं। जिस दिन तुम काम करना शुरू कर दोगे, अपने आप पे विश्वास करना शुरू कर दोगे, आप बहुत आगे जाओगे। मुझे याद है जब मैं इलाहाबाद में था तो मैं सोचता था कि मैं प्राइमरी का टीचर बन जाऊं तो कितना अच्छा होगा, जब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था। यह हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है, हम हमेशा अपने प्रतिभा से कम सोचते हैं, कम आंकते हैं। तो दोस्तों अपने आप पे करिए विश्वास, आप कर सकते हैं बहुत कुछ। आपको अपने पे करना होगा विश्वास, कुछ अच्छा करना होगा, कुछ बड़ा करना होगा, पॉजिटिव अपना रुख रखना होगा, तो तुम अच्छा करोगे बेटा। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि जो खुद के ऊपर विश्वास करता है, जो अपने आप के चीजों को समझता है कि मैं कुछ कर पाऊंगा, वो उसी अकॉर्डिंग मेहनत भी करता है, उसी अकॉर्डिंग अपना कंसंट्रेशन भी दिखाता है, उसी अकॉर्डिंग अपना टारगेट भी डिटरमाइन करता है, गोल भी डिटरमाइन करता है। गोल जो है डिटरमाइन करिए और उसको चेस करिए, तब तक चेस करिए जब तक कि उसे आप प्राप्त न कर पाए। तो एक छोटी सी कविता मुझे याद आ रही है, आपने सुना होगा। इस कविता, एक छोटी सी कविता को सुनाने के बाद मैं आपको KINKED DEMAND CURVE का आगे वाला हिस्सा जो है सिखाता हूं कि एक्चुअली वो है क्या। तो चलिए एक छोटी सी कविता सुनाने के बाद इसको शुरू करते हैं। ये कविता ऐसे है: तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए तला, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इसको वस्त्र तू, जो तुझसे लिपटी बेड़िया समझना इसको वस्त्र तू, ये बेड़िया पिघाल के बना ले अपना शस्त्र तू, तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी, चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी, इन पापियों को हक नहीं कि ले परीक्षा तेरी, कि ले परीक्षा तेरी। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जलाकर भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है, जलाकर भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है। तू आरती की लौ नहीं, तू आरती की लौ नहीं, तू क्रोध की मसाल है, तू क्रोध की मसाल है। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है।
चुनर उड़ा के ध्वज बना, चुनर उड़ा के ध्वज बना, ये गगन भी कप कपाएगा। चुनर उड़ा के ध्वज बना, ये गगन भी कप कपाएगा। अगर तेरी चुनर गिरी, अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा कि एक भूकंप आएगा। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। देवी और सज्जनों आगे आइए। ये है हमारा KINKED DEMAND CURVE और उससे संबंधित एमआर कर्व। आप ये देख रहे हो जो ये KINKED DEMAND CURVE है, ये जो है किंक्ड है और उससे संबंधित जो एमआर कर्व है वो डिसकंटिन्यूअस है। अब डिसकंटिन्यूअस है एबी के लेवल पे है, ये जो डिसकंटिन्यूअस है वो एबी के लेवल पे है। मैं आपको ये बता रहा था यहां पे कि के पॉइंट पे इलास्टिसिटी में जितना ज्यादा अंतर होगा उतना ही ज्यादा ये गैप होगा। तो प्रश्न आपसे कई बार पूछा है कि जो इलास्टिसिटी है, ये जो गैप है वो गैप एबी का किसके ऊपर डिपेंड करता है। एक्चुअली ये जो एबी का गैप है वो डिपेंड करता है आपके के पॉइंट के, के पॉइंट के इलास्टिसिटी के डिफरेंस पे। और ये के बिंदु पे जितना ज्यादा लोचों का अंतर होगा, एबी जो है डिसकंटिन्यूअस भाग उतना ज्यादा होगा। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, कंसंट्रेशन से सुनिएगा कि जो हमारा गैप है, एबी का डिसकंटिन्यूअस भाग है, वो डिपेंड करेगा कि ये लोच का अंतर कितना ज्यादा है। जितना ज्यादा यहां इलास्टिसिटी का डिफरेंस होगा, ये भी उतना ही बड़ा होगा। तो यहां तक आप समझ गए। अब आपको दिखाना है Paul M SWEEZY साहब को कि कैसे जो OLIGOPOLY मॉडल है उसमें प्राइस रिजिड होती है। इनका मानना है कि देखो जो संस्थिति निर्धारण होगा वो एमआर और एमसी से होगा। जहां पे एमसी एमआर को इंटरेक्ट करेगा वहीं पे जो है संस्थिति निर्धारित हो जाएगी। तो यहां पे आप देखोगे कि जो संस्थिति निर्धारण के लिए अब हम इस प्रक्रिया में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं एमसी को, और जहां पे जो है एमसी एमआर को इंटरसेक्ट करेगी वहीं पे प्राइस डिटरमाइन होगा। अब आप देखो ये रहा हमारा एमसी, एमसी और एमसी जो है एमआर को इंटरेक्ट कहां कर रहा है, इसी असतत भाग से होके जा रहा है। अगर तुम, अगर ये बिंदु मैं आर मान लूं तो आर के इधर आप देखोगे कि जो एमआर जो है वो क्या है, ये जो है नीचे इसके भाग है, मतलब एमआर से नीचे है और आर के बाद ये इसके ऊपर है। इसका मतलब ये यही पॉइंट है जहां पे पी पॉइंट पे कीमत निर्धारित होगी, क्योंकि इसके नीचे अगर आप इसके लेफ्ट में आओगे तो ये क्या है, ऊपर जो है एमआर है, और इसके आप राइट में जाओगे तो एमसी क्या है, एमआर से ऊपर चली जा रही है। तो इसका मतलब जो डिसकंटिन्यूअस है यहीं से होके जाएगा। तो बेटा इसका मतलब है कि एमसी इसी डिसकंटिन्यूअस भाग से होके जाता है और पी बिंदु पे कीमतें निर्धारित हो जाती हैं। अब प्रश्न यह है कि अगर ये मार्जिनल कास्ट बढ़ जाए, प्रश्न अब यह है दूसरा चीज कि अगर यहां पे मार्जिनल कास्ट बढ़ भी जाए तो फिर से देखो ये यहीं से होके मार्जिनल कास्ट जाएगा और ये मार्जिनल कास्ट वन के बाद मार्जिनल कास्ट टू हो जाएगा, और मार्जिनल कास्ट अगर ये टू हो गया तो भी देखिए इसी डिसकंटिन्यूअस भाग से जाएगा और कीमतें पी फिर से बनी रहेगी। तो कहने का मतलब यह है कि अगर मार्जिनल कास्ट बढ़ भी जाए फर्मों की, तभी कीमतें जो है पी पर ही रिजिड होती हैं, कीमतें चेंज नहीं होती है। इसीलिए देखिए यहाँ पे मैंने पी को भी दिया है और कास्ट को भी दिखाया हुआ है। तो कहने का मतलब यह है बिंदु दोस्तों कि ए बी भाग से ही होके, ए बी भाग से ही होके मार्जिनल कास्ट जाएगा और जो कीमत है वो जड़ता रिजिड होगा। और इसी चीज को PAUL M SWEEZY बताना चाहते थे और इनका पूरा का पूरा यही सिद्धांत ही था कि पूरा का पूरा जो प्राइस है वो OLIGOPOLY में रिजिड क्यों होता है और जो मांग वक्र होता है वो इनडिटर्मिनेटनेस की स्थिति में क्यों होती है और निर्धारितता की स्थिति में क्यों होती है। तो आप लोग यहां तक बातें समझ गए होंगे। तो अब यह प्रश्न है कि अल्पाधिकारी बाजारों में कीमत जड़ता की प्रवृत्ति पाई जाती है, मतलब जो कीमतें हैं वो रिजिड हो जाती हैं। कीमतें क्या हो जाती हैं? रिजिड हो जाती हैं। आप देख रहे हो कि अगर, अगर इलेक्ट्रॉनिक के सामान हो गए, मोबाइल का हैंडसेट हो गया, उसमें लागतें बढ़ भी रही हैं फिर भी वो कीमत को नहीं बढ़ा पा रहे हैं और ये कीमत पी के ऊपर ही है। अब ये प्रश्न है कि क्या हमेशा ऐसा ही रहेगा? क्या आपके KINKED DEMAND CURVE मॉडल में क्या कीमतें कभी नहीं बढ़ेगी? इसका उत्तर है हाँ, बढ़ेगी। कब बढ़ेंगी ध्यान से सुनिएगा, बी कंसंट्रेट, मैं बता रहा हूं उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। OLIGOPOLY मॉडल में भी कीमतें बढ़ती हैं, लेकिन तब बढ़ती हैं कि जब कास्ट जनरल रूप से बढ़ जाए। बहुत ध्यान से सुनिएगा, जब लागत जनरल रूप से बढ़ जाए, जनरल का मतलब सामान्य रूप से बढ़ जाए, सामान्य रूप से बढ़ जाए इसका मतलब क्या है? जब लागतें सामान्य रूप से बढ़ जाए मतलब सभी फर्मों की लागतें बढ़ जाए। तो ऐसा कब होगा भाई कि सभी फर्मों की लागतें बढ़ जाए? ऐसा तब होगा जब गवर्नमेंट उसके ऊपर एक समान टैक्स लगा दे, जैसे सेल टैक्स लगा दे, जैसे जीएसटी लगा दे। तो सेल टैक्स लगाने से जो सभी फर्मों की लागतें वो एक तरीके से बढ़ गई और एक तरीके से सर अनामिका कुमारी कह रही है सर कर्व एक बार और समझा दीजिए। अरे मैडम बहुत आसान है, वीडियो को दो बार देखिएगा। डिमांड कर्व हमने खींच लिया, एआर कर्व, और ये किंग्ड है, इससे संबंधित एमआर कर्व खींच लिया जो डिसकंटिन्यूअस है। जो मार्जिनल कास्ट है, जो फर्मों की अतिरिक्त लागत बनाने की लागत है, अतिरिक्त इकाई, वो बढ़ रही है, लेकिन ये चूंकि एबी से ही होकर जा रहा है इसलिए कीमतें यही बनी रही है। कीमतें तो तब बढ़ती ना कि जब ये यहां से होके जाता, ऊपर से होके जाता, तब ये कीमतें बढ़ जाती। इसका मतलब है OLIGOPOLY मॉडल में फर्मों की लागतें तो बढ़ जाती है मार्जिनल कास्ट, लेकिन फिर भी उनकी कीमतें वो नहीं बना, बढ़ा पाती हैं। तो ये चीज आपके सामने यहां पे है। अब देखो दूसरी चीज जो मैं आपको बताने वाला हूं कि कब जो है, कब जो है कीमतें जो है, कीमतें जो है, कब जो है कीमतें जो है बढ़ सकती हैं अल्पाधिकारी मालिक। ये चीज आपको नहीं समझ में आता होगा कि क्या KINKED DEMAND CURVE में कीमतें, हाँ मैंने कहा बढ़ सकती हैं अगर कास्ट जो है वो जनरली वृद्धि हो जाए, जनरल वृद्धि, जनरल इंक्रीज का मतलब है कि जैसे गवर्नमेंट सेल टैक्स लगा दे, सेल टैक्स लगा दे, गवर्नमेंट जीएसटी लगा दे और सभी के ऊपर एक रूप से कास्ट अगर बढ़ जाए तो बढ़ सकती है। इससे संबंधित डायग्राम आप कैसे बनाओगे, आप देखो जरा, इससे संबंधित आपने डायग्राम कैसे बनाएंगे, आप ऐसे बनाएंगे।
आपने क्या किया, एक बना लिया अपना KINKED DEMAND CURVE, ये बना लिया, और इससे संबंधित आपने दिखा दिया कि ये है डिसकंटिन्यूअस भाग, और इससे संबंधित आपने दिखा दिया कि ये हो गया आपका एमआर, और ये हो गया ये एमआर, ये हो गया एआर कर्व, ये हो गया डी कर्व, ये हो गया एमआर कर्व, और ये कीमतें आपने निर्धारित कर दिया पी। अब मैं कह रहा हूं कि हो सकता है कि इसमें कीमतें वृद्धि हो जाए, और ऐसा तब होगा देवी और सज्जनों जब यहां पे के बिंदु, यहां पे है डी बिंदु, और यहां पे फिर से के बिंदु है। ऐसा तब होगा, ऐसा तब होगा, और ये है हमारा ए बी डिसकंटिन्यूअस भाग, ए बी, यही है ए बी, ये है ओरिजिन, ये है प्राइस, ये है कास्ट, और ये है आउटपुट। ऐसा तब होगा कि जब गवर्नमेंट सेल टैक्स लगा दे, जीएसटी लगा दे, और सभी फर्मों के ऊपर समान जो है वृद्धि हो जाए लागतों में, तो ऐसे में जो ये किंक्ड कर्व होगा ना बेटा, वो यहां पे आ जाएगा, और ये जो लाइन है आप देखिए इस तरह से हो जाएगी, और ये जो किंक्ड जो है ऊपर की तरफ आ जाएगा यहां पे, ये देखिए यही बस ऊपर की तरफ आ जाएगा। अब इससे संबंधित जो कर्व होंगे वो आप देखिए ऐसे आ जाएंगे, और ये संबंधित एमआर ऐसे हो जाएगा, और इससे संबंधित एआर ऐसे हो जाएगा, और कीमतें जस्ट ऊपर आ जाएंगी। तो देखो प्रॉब्लम थी, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? प्लीज टेक्स्ट मी, क्या आप लोग मुझको सुन पा रहे हैं? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? Are you listening me? Problem थी, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? प्लीज टेक्स्ट मी, क्या आप लोग मुझको सुन पा रहे हैं? क्या आप लोग सुन पा रहे हैं? क्या आप लोग सुन पा रहे हैं? Are you listening? Are you listening? I am audible, I am audible. Okay okay okay, yes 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 yes, thank you so much. तो देखिए very nice, very nice, very nice, very nice, आली जो के, हाँ तो देखो मैं ये बता रहा हूं बेटा कि KINKED DEMAND CURVE में भी, KINKED DEMAND CURVE में भी आप देखोगे कि प्राइसेस बढ़ सकती हैं। ऐसा तब होगा दोस्त जब ये कीमतों में वृद्धि तब होगा जब लागत जनरल बढ़ जाए, और जनरल तब होगा जबकि तब होगा जनरल वृद्धि जबकि गवर्नमेंट सेल टैक्स लगा दे, जीएसटी लगा दे। तो ऐसे में, ऐसे में जो है कीमतों में वृद्धि हो सकती है। तो इसका मतलब यह है कि KINKED DEMAND CURVE में भी कीमतों में वृद्धि हो सकती है जब लागत जो वो वहन कर रही है फर्में वो सामान्य रूप से बढ़ जाए। तो बेसिकली यही KINKED DEMAND CURVE मॉडल है PAUL M SWEEZY का, जो ये दिखाने का प्रयास करते हैं कि जो अल्पाधिकार में जो डिमांड कर्व होता है, ये जो डिमांड कर्व वो विकुंचित होता है, वो किंक्ड होता है, और इससे संबंधित जो एमआर कर्व होता है वो डिसकंटिन्यूअस होता है, इसीलिए इसमें कीमत जड़ता पाई जाती है। तो ये सिद्धांत का एक प्रारूप है।
अब जो लास्ट वाला पॉइंट देखिए, हम बताना क्या चाहते थे, पहले ही मैंने फ्रेम कर लिया था कि आपको इवोल्यूशन आप किंग डिमांड कर बताना है, इलास्टिसिटी बताता है, कॉम्पिटिटिव रिएक्शन के विषय में बात करना है, प्राइस रिजिडिटी की बात में करता है और वेयर प्राइस चेंज कीमतें कब बदलती है। अब लास्ट पॉइंट हमारा बचा हुआ है इसकी आलोचना, किंग डिमांड कर्व की आलोचना। आप तो जानते ही हो कि आलोचना करना दुनिया का सबसे आसान काम होता है, तो आइए उस सबसे आसान काम को हम कर देते हैं, आलोचना कर देते हैं, क्रिटिसिज्म। तो आइए हम लोग क्या कर देते हैं, क्रिटिसिज्म, आलोचना कर देते हैं PAUL M SWEEZY साहब का। देखिए PAUL M SWEEZY साहब की आलोचना क्या है। PAUL M SWEEZY साहब सिर्फ इतना बताते हैं कि जो oligopoly है, अल्पाधिकारी फर्में हैं, उसमें कीमत जड़ता की प्रवृत्ति पाई जाती है, प्राइस रिजिडिटी की प्रवृत्ति पाई जाती है। वो ये नहीं बताते हैं कि कीमत एक्चुअली डिटरमाइन कैसे होता है। इनका मॉडल सिर्फ ये बताएगा कि जो डिमांड कर्व है वो इस पॉइंट पे क्या है, विकुंचित है, ये है डी और ये है के, ये है के और ये क्या है, ये है डी। और एक्चुअली यहां ये कीमत निर्धारित कैसे होती है इसके ऊपर इनका बहुत ज्यादा फोकस नहीं है। ये सिर्फ ये बताते हैं कि जो oligopoly मॉडल है उसमें प्राइस रिजिडिटी की प्रवृत्ति पाई जाती है, बट एक्चुअली किस लिए ऐसा होता है वो नहीं डिटरमाइन कर पाते हैं। मतलब प्राइस आउटपुट डिटर्मिनेशन का सिद्धांत नहीं है, ये प्राइस रिजिडिटी बताने वाला सिद्धांत है। दूसरा, आप ये कैसे बताओगे कि ये के पॉइंट पे विकुंचन है और ये पी है और क्यू है? ऐसे भी तो हो सकता है ना दोस्त, यहां पे, और मैं कहता हूं कि प्राइस रिजिडिटी यहां पे है, के, ये के पॉइंट है। PAUL M SWEEZY के पास इसका कोई आंसर नहीं है कि वो बताएं कि ये जो विकुंचन है वो के, के वन पे है या के जीरो पे, उनके पास कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, कोई वो बता नहीं पाएंगे कि ये एक्चुअल में किंग्ड कहाँ है, के जीरो पे किंग्ड है या के वन पे, उसको जो है बता नहीं पाएंगे। तो थोड़ा सा आप समझ लीजिए यहाँ पे कि दो तीन चीजें हैं जो इसके मॉडल में आपको समझनी पड़ेगी कि एक तो ये सिद्धांत आउटपुट प्राइस डिटर्मिनेशन का नहीं है और सिर्फ ये सिद्धांत इतना ही बताता है कि प्राइस रिजिडिटी क्यों होती है, और दूसरा चीज ये कि ये किंग्ड जो आप बता रहे हो किंग, ये कहां पे होगा, ये इनके मॉडल से कहीं समझ में नहीं आता है कि ये कहां से जो है होगा। तो ये जो है एक बड़ी आलोचना के रूप में सामने आती है। तो कुल मिला जुला के दोस्तों ये था किंग डिमांड कर्व, और इसके ऊपर जो है हाल और हिच का जो है इंपेरिकल कुछ स्टडीज भी रहा है, उन्होंने भी इसके ऊपर काम किया है। तो कई बार आप देखोगे कि इस प्रश्न में हाल और हिच का भी नाम आता है क्योंकि उनको, उनका भी इंपेरिकल स्टडीज था प्राइस रिजिडिटी के ऊपर, प्रायोगिक परीक्षण उन्होंने किया था। तो basically PAUL M SWEEZY kink demand curve का यूज करते हैं, और इसके ऊपर अगर इंपेरिकल स्टडीज का प्रश्न अगर आप में आता है नेट जेआरएफ या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो आप देखोगे उसके ऊपर काम जो है किया है हाल और हिच ने, तो इसको भी अपने ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों जो भी हमारा टारगेट था, जो भी हमने पहले फ्रेमवर्क बनाया था, उसमें सारे चीजों का जवाब हमने दे दिया कि किंग डिमांड कर्व का एवोल्यूशन कैसे हुआ, किंग डिमांड कर्व एक्चुअली है का, Paul M Sweezy ने किंक demand curve का प्रयोग किस चीज के लिए किया था, किंक डिमांड किंक होता क्यों है, एआर से संबंधित एमआर डिराइव कैसे करते हैं, किंक डिमांड से संबंधित इलास्टिसिटी में क्या बातें आती हैं, और प्राइस रिजिडिटी अगर है तो क्या प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इस पे भी चर्चा कर ली और इसकी क्रिटिसिज्म भी कर दिया। तो कुल मिला जुला के अब इसमें कुछ भी ऐसा नहीं बचता है कि जो किसी भी एग्जाम में पूछा जाए और आप कर ना सकें। तो इस तरीके से ये जो मेरा चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आपसे थोड़ी सी बात कर लेते हैं, और बात ये करना है आपसे जो मैं अभी कह भी रहा था कि अपने आप के ऊपर पूरा विश्वास रखिए, और अगर आपके लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हो और चाहते हो कि आप सफल इंसान बनो, तो सबसे पहले अपने आप के ऊपर विश्वास करो बेटा कि मैं कुछ कर सकता हूं। आप विश्वास नहीं करिएगा कि मैं बहुत ही रिमोट गांव से आता हूं, बहुत ही रिमोट गांव से। मेरे वहां आपको जान के आश्चर्य होगा कि 10 साल पहले तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी। 4 किलोमीटर मैं पैदल स्कूल जाया करता था और इंटरव्यू दिया है 2010 में 7 नंबर से बाहर हो गया। मैं दिल्ली जाके कोचिंग नहीं कर पाया, उतनी फाइनेंशियल उस लेवल पे नहीं थी अच्छी। पापा रिटायर्ड हो चुके थे और घर में बहुत कुछ चीजें थी, आप समझ सकते हो कि क्या सिचुएशन आपके साथ भी होती होगी। बेटा मैं सिर्फ यही आपसे कहता हूं, आप इलाहाबाद में बैठे हो, आप किसी रिमोट गांव से मेरी बातों को सुन रहे हो, आप दिल्ली में बैठे हो, डज not matter. प्रत्येक एस्पिरेंट, प्रत्येक स्टूडेंट के जीवन में अप्स एंड डाउन आता है। आपका लाइफ कभी भी ध्यान रखिएगा, इकोनॉमिक्स का एक छोटा सा फंडा बता रहा हूं, कभी भी आपका लाइफ ऐसे नहीं ग्रो करेगा, कभी नहीं। आपके लाइफ में ट्रेड साइकिल चलेगी, अप्स एंड डाउन। कभी तुम बूम पे रहोगे, तुमको लगेगा कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, मैं आईएएस बन जाऊंगा, और कभी तुम्हारा माइंड रिसेशन में आ जाएगा, बोलेगा मुझसे कुछ नहीं होगा, मैं तो प्राइमरी टीचर भी नहीं बन जाऊंगा, मुझे मेरा कुछ नहीं हो सकता है, मेरा कुछ नहीं हो सकता है, मेरे से प्री भी नहीं निकलेगा। फिर तुम्हारे लाइफ में आएगा बूम, फिर तुमको लगेगा मैं बहुत कर सकता हूं, फिर आएगा रिसेशन। ये जो अप्स एंड डाउन है ना, जो ट्रेड साइकिल दिखाता है, ये आपके जीवन में आते रहेंगे। आपको ये झेलना ही झेलना है, इससे ही उभर के आप बाहर निकलोगे। तो बेटा बस इतना ध्यान रखना कि जो ये तुम्हारा टाइम चल रहा है ना, ये टाइम ही सबसे ज्यादा प्रेशियस है। ये जो 4 साल का समय है जो आप फेस करने वाले हैं, इसे बहुत अच्छे से फेस करिएगा। अगर इन 4 साल को आप बहुत अच्छे से फेस करोगे तो लाइफ में तुम बहुत अच्छा कर जाओगे। लेकिन अगर यही 4 साल तुम बर्बाद करोगे ना, तो समय तुमसे गिन गिन के हिसाब लेगा बेटा, गिन गिन के हिसाब लेगा। शायद आपको कोई भी माफ कर दे, ध्यान रखिए आपको समय कभी माफ नहीं करता। और यह भी ध्यान रखिए कि आपको समय जितना रिस्पेक्ट देता है उससे ज्यादा आपको कोई रिस्पेक्ट भी नहीं दे सकता। आप समय को रिस्पेक्ट करिए, समय आपको बहुत रिस्पेक्ट करेगा। आप समय को डिसरिस्पेक्ट करिए, समय आपसे गिन गिन के बदला लेगा, आपसे वो काम करा देगा जो आप सपने में भी नहीं सोच सकते। इसलिए बी अलर्ट। ये 4 साल का समय आपको जीवन का सबसे ज्यादा जीवन निर्धारण करने का समय है। इसमें अपने क्षमताओं का पूरा यूज करिएगा, पूरा का पूरा लगा दो अपने ऊर्जा को, और 4 साल में लगा के देखो तुम कितनी ऊंचाइयों पे पहुंचोगे।
तुम्हारा समय कितना रिस्पेक्ट करेगा। चार साल की कड़ी मेहनत आपको बनाएगा बड़ा, और ये चार साल का बर्बादी आपको वहां पे खड़ा कर देगा जहां पे सिर्फ और सिर्फ आपको, सिर्फ और सिर्फ आपको धरातल, सिर्फ आपको नीचे दिखाई देगा, खाई दिखाई देगी। आपको लगेगा कि मैंने सब कुछ अपना खत्म कर दिया है। तो तब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत, कहाँ बरसा जब सिर्फ कृषि सुखाने, जब सब कुछ सूख गया तो कृषि होके क्या करेगी, तब तुम मेहनत करके क्या कर लोगे चार साल के बाद। लाइफ में मेहनत तो करना, अभी करो ना, यही टाइम है। तो अपने क्षमताओं को पूरा लगाइए, अभी करिए मेहनत। और वही बात जो मैं बार बार कहता हूं, अपने माता पिता का रिस्पेक्ट करिएगा। वही एक हैं जो आपको सबसे मन से आशीर्वाद देते हैं और उनका आशीर्वाद कभी जाया नहीं जाता है। तो आइए कुछ अच्छा करते हैं, आइए कुछ बड़ा करते हैं, कुछ करके दिखाओ, कुछ बन के दिखाओ। Thank you so much for watching Digvijay Economica. God bless you dear friends. Good night. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।